हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Bangalore women versus Gujarat women के बीच यहाँ पे जो मैच होने वाला है वुमेन आईपीएल का। इस मैच की वीडियो, इस वीडियो में स्मॉल लीग से लेके ग्रैंड लीग की team, stats, pitch report, everything cover की जाएगी स्टार्टिंग से लेके एंड तक। और अगर आपको लॉन्ग टर्म में हमारी तरह ऐसी अर्निंग्स करनी है, विनिंग्स करनी है, और इस इस वीडियो में हमने आपके लिए गिफ्ट फ्री गिव अवे रखा है, उसमें पार्टिसिपेट जरूर करना, क्वेश्चन आगे पूछा जाएगा। और टीडीएस और जीएसटी फ्री ऐप चाहिए तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां मिल जाएगा। सबसे ऊपर कमेंट सेक्शन में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का ब्लू कलर का लिंक दिखाई देगा। जैसे उस ब्लू कलर के टेलीग्राम चैनल के लिंक पर आप क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना है। तो इस प्रोसेस के थ्रू आप हमारे टेलीग्राम के रियल और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ जाओगे, क्योंकि fantasy Doctor के नाम से आपको टेलीग्राम पे बहुत सारे फेक चैनल मिल जाएंगे जो आपसे पैसे चार्ज करेंगे। बट हमारा टेलीग्राम चैनल बिल्कुल फ्री है, बिंदास जाके ज्वाइन करो, आपसे कोई पैसे लेने की जरूरत नहीं है। और दूसरा, मैं आपको एक चीज गारंटी दे रहा हूँ, अगर आप लॉन्ग टर्म में हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ते हो तो आपको लॉन्ग टर्म में अपने वॉलेट में प्रॉफिट दिखाई देगा, क्योंकि आपको मैं इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटेजी प्लस कैसे इन्वेस्टमेंट करना है वो बताऊंगा। आपको seven plus four combination, ten plus one combination plus आपको मैं यहाँ पे ड्रीम ऐप के अकॉर्डिंग भी टीम देने वाला हूँ। देखो सबसे पहले जो गिव अवे क्वेश्चन है, देखो वो सिंपल कुछ नहीं है। अभी नेक्स्ट वीडियो से मैं थोड़ा चेंज करूँगा क्वेश्चन को, बट इस वीडियो में फिर मैं रख रहा हूँ मैं। आ, जिस यूजर्स के सबसे ज्यादा लाइक्स होंगे ना वीडियो में, मतलब किसी ने अगर कोई कमेंट्स किया, कमेंट किया है और जिस यूजर के कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक होंगे ना वो विनर होंगे। इस बार मैंने दो विनर है और दोनों विनर को कंफर्म हंड्रेड हंड्रेड रुपीज मिलेंगे, ध्यान रख के चलना। इसलिए आपको एक कमेंट करना है और जिसके कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक होंगे वो डेफिनेटली विनर माना जाएगा। वेन्यू जो है वो यहाँ पे हम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में मैच है, ध्यान रख के चलना। और वेदर जो है वो क्लियर है, रेन का कोई भी थ्रेट नहीं है। इन्वेस्टमेंट जो रहेगी वो मेरे ख्याल से आपको मीडियम करनी चाहिए और सिक्सटी फोर्टी परसेंट मतलब सिक्सटी फोर्टी आपका इन्वेस्टमेंट का पैटर्न होना चाहिए। मैं आपको रिकमेंड करूंगा सिक्सटी फोर्टी से आप सेवेंटी थर्टी भी कर सकते हो। रीज़न ये है कि यहाँ पे आपका टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन में बेटर टीम बनेगी और ड्रीम ऐप के अकॉर्डिंग भी। तो मेरा जो इन्वेस्टमेंट रहेगा सेवेंटी थर्टी रहने वाला है। सेवन जितना मैच में आप इन्वेस्टमेंट करोगे टोटल उसका seventy percent ten plus one combination में और बाकी बचा हुआ सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन में। टीम कोई भी मैच विन कर सकता है, किसी को भी अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। और बाकी फॉर्मेट यहाँ पे टी ट्वेंटी है। एक्सपेक्टेड स्कोर अगर देखा जाए तो वन सिक्सटी प्लस आपको देखने को मिल सकता है। और अभी थोड़े लास्ट कुछ मैच से थोड़े लो स्कोरिंग हो रहे हैं, इसलिए आप उम्मीद कर सकते हो कि वन फोर्टी, वन सिक्सटी के अराउंड भी स्कोर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। टाइमिंग जो है वो साढ़े सात बजे इंडिया के अकॉर्डिंग मैच स्टार्ट हो जाएगा और नाइट मैच है। और पिच रिपोर्ट देखो, ट्रेडिशनली बैटिंग पिच है, ध्यान रख के चलना, ये ट्रेडिशनली एक बैटिंग पिच है। असिस्ट स्पिनर्स बॉलर्स मोर, यहाँ पे स्पिनर्स को आप देख रहे हो कितना हेल्प मिल रहा है फास्ट बॉलर के कंपैरिजन में। स्टार्ट में स्टार्ट जो स्टार्ट में फास्ट बॉलर को जो सपोर्ट मिल रहा है वो सिर्फ स्टार्टिंग में मिल रहा है, बाद में उतना हेल्प नहीं है। और बाउंड्रीज भी छोटी है, बट यहाँ पे अगर पता है ये मेंस का ग्राउंड होता तो बहुत लंबे लंबे छक्के लगते, बट वुमेन्स है तो उतनी पावर नहीं होती, भले ही छोटी बाउंड्रीज है पर वुमेन उतना फायदा नहीं उठा पा रही है। स्पिनर्स लाइक कर एंड शोभना, आपने देखा होगा कर ने चार विकेट एक मैच में तीन विकेट और यहाँ पे शोभना ने पांच विकेट। जो रिस्ट स्पिनर्स हैं उनको बड़ी हेल्प है, इस पिच पे ध्यान रख के चलना है। जो रिस्ट स्पिनर्स हैं उनको बहुत हेल्प मिल रही है। और अगर आप टी ट्वेंटी के इंटरनेशनल के रिकॉर्ड निकालोगे टॉप टेन, उसमें टॉप टेन विकेट टेकर्स की लिस्ट में छह स्पिनर्स हैं। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, चिन्नास्वामी का स्टेडियम, बट स्पिनर्स का बोलबाला है। लास्ट फोर मैचेस, अभी तक चार मैचेस हो चुके हैं। आज वाला मैच हमारा सुपर हिट रहा था, दिल्ली वर्सेस यूपी वाला, आ, उसमें हमारा राधा यादव चार विकेट, वो गेम चेंजर रही और हमारी कैप्टन थी मैरिजन कैप, आई थिंक किसी की कैप्टन भी नहीं होगी शायद। और शेफाली भी आज हमने टीम में ली थी जो कि हमने लास्ट मैच में ड्रॉप की थी। और अब इस चार मैच में अड़तीस विकेट गिर चुके हैं जिसमें अट्ठाईस स्पिनर्स ने लिए। और अगर बात की जाए फोर्टी सेवन विकेट गिरे जिसमें अट्ठाईस विकेट स्पिनर्स ने लिए और उन्नीस विकेट यहाँ पे लिए हैं फास्ट बॉलर्स ने। तो फास्ट बॉलर से ज़्यादा स्पिनर्स को विकेट मिली है। हेड टू हेड में जो रिकॉर्ड है यहाँ पे बैंगलोर और गुजरात का वो एक एक है, मतलब दोनों टीम के बीच में दो मैच हुए हैं अभी तक और एक मैच बैंगलोर ने जीता है, एक गुजरात ने जीता है। बाउंड्री सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव मीटर के अराउंड रहेगी, सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव यहाँ पे ऑल साइड है, तो यहाँ पे ज़्यादा बड़ा ग्राउंड नहीं है। टॉस का जो रिजल्ट रहेगा वो बॉलिंग करना रहेगा, क्योंकि आपको पता है नाइट के टाइम पे ड्यू आ रही है और ड्यू के कारण बाद में जो सेकंड इनिंग में टीम बॉलिंग करती है उनको दिक्कत आएगी। अभी तक देखोगे चार में से आई थिंक तीन मैच बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने ही जीते हैं, तो बैटिंग बाद में करना ईजी है, टॉस जीत के बैटिंग करने का डिसीजन बेस्ट रहेगा ड्यू के कारण। बाई की जो पिक है फिलहाल मैंने अगर आरसीबी पहले बैटिंग करती है ताहू और गार्डनर को कर लेना, अगर आरसीबी पहले बॉलिंग करती है तो गार्डनर, मोलिनिक्स और आशा को बाय कर लेना, मिनिमम दस क्वांटिटी। बाकी आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा। अभी बाई की पिक, इस बाई की पिक के ऊपर मैं एक आपको आई आई बटन यहाँ पे डाल दूंगा, वीडियो आप जाके जरूर चेक करना, हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दूसरा अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ आपको एक्सप्लेनेशन वीडियो मिल जाएगी और बिल्कुल डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। और इस ऐप में ना तो आपको टीडीएस देने की जरूरत है विड्रॉ पे, ना तो आपको जीएसटी देने की जरूरत है डिपॉजिट में। तो बहुत अच्छी ऐप है और बिल्कुल डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। इसके बारे में अगर आपको जानना है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, नहीं तो आई बटन पे ऊपर चेक कर सकते हो। फिलहाल मैंने अभी गार्डनर को ही दस क्वांटिटी बाय करी है, बाकी मैं टॉस के बाद उसके अकॉर्डिंग प्लेयर्स को बाय करूंगा जैसे मैंने आपको बताया। अगर आप इस ऐप में नहीं खेल रहे तो आप बहुत बड़ी चीज मिस कर रहे हो प्रॉफिट अपना खोने की। बाकी अगर टोटल नंबर मैचेस इंटरनेशनल में आठ खेले गए, चार बैटिंग फर्स्ट और बैटिंग सेकंड ने आठ मैच जीते। एवरेज इसको इंटरनेशनल में कोई ज़्यादा रहा नहीं है, वन थर्टी थ्री रहा है और आठ में से छः मैचेस ऐसे ऐसे रहे इंटरनेशनल में डेढ़ सौ के नीचे। तो अगर, अगर आप देखोगे वुमेन आईपीएल में तो लो स्कोर रह ही रहा है, इंटरनेशनल में भी यही हाल था कि आठ में से छः मैचेस डेढ़ सौ के नीचे रहे। तो यहाँ पे वुमेन मैचेस में हमेशा स्कोर लो ही रहता है ज़्यादातर। 150 से 169 के बीच में दो बना और इंटरनेशनल में एक बार भी यहाँ पे वुमेन के 170 के ऊपर स्कोर नहीं गया इस ग्राउंड पे। हाईएस्ट यहाँ पे 163 है, लोएस्ट 99 है, एवरेज रन पर विकेट 24 है, मतलब हर 24 रन के बाद ऑन एन एवरेज यहाँ एक विकेट गिर जाती है।
बाकी एवरेज रन पर ओवर है मतलब 8.20, 20 ओवर से मल्टीप्लाई करोगे तो 160 ऑन एन एवरेज स्कोर आपके लिए रहेगा। मोस्ट रन इस ग्राउंड पे इंटरनेशनल में डिवाइन के, जो कि कल खेलेंगी, मतलब खेलेंगी तो मतलब इंपॉर्टेंट है। कौर है, काप है, मंदना है, कल भी खेलेंगे, और शिवर है, तो यहाँ पे डिवाइन का अच्छा रिकॉर्ड है। मोस्ट विकेट इस ग्राउंड पे पूनम यादव के, देन डिवाइन ने भी इस ग्राउंड पे अच्छे विकेट निकाले चार मैच में आठ। बाकी गायकवाड़ है, एकता बिस्ट है, कल वाले मैच में शायद टीम प्लेइंग लेवल में ला सकती है, मैरिजन कैप है। बाकी अगर देखा जाए यहाँ पे आरसीबी बेंगलोर के बारे में, तो बेंगलोर ने अभी इस लास्ट सीजन आठ में दो मैच जीते थे, छह मैच हारे थे। इस सीजन पहले मैच में एक सौ सत्तावन पे छह, लास्ट ओवर मैच इन्होंने जीता है, बहुत क्लोज मैच था। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहेगी, स्मृति मंधाना डेफिनेटली बढ़िया प्लेयर, इंडिया की one of the finest batsman है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, कैप्टन है, बट अभी तक आईपीएल में थोड़ा बल्ला चमका नहीं है। लास्ट सीजन भी आठ मैच में डेढ़ सौ रन भी नहीं कर पाई थी और इस सीजन भी पहले मैच में तेरह पे आउट हो गई, तो थोड़ा बोल सकते हैं कैप्टनसी का भी शायद प्रेशर हो सकता है। तो अच्छी प्लेयर अपनी टीम में मिस नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसी प्लेयर अगर सेट होगी तो बड़ी इनिंग खेल सकते हैं। और सबसे खास बात है मंदना है कि सेकंड इनिंग प्लेयर है, मतलब चेस करना पसंद करती है, सेकंड इनिंग में रिकॉर्ड अच्छा है। फर्स्ट इनिंग में जब भी बैटिंग करती है उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, तो ये चीज माइंड में रख के चलना। बाकी Sophie Devine right hand batsman है, फास्ट बॉलर है, one of the most destructive batsman है वुमेन में। जितने भी मैंने बैट्स वुमेन देखी है सबसे बै, बैट मतलब बैटर है सबसे खतरनाक, बहुत इजीली छक्के लगाती है। और लास्ट सीजन आईपीएल में 99 भी स्कोर किया था, लास्ट सीजन 250 से ऊपर स्कोर किया था आठ मैच में और तीन विकेट भी लिए थे। पहले मैच में एक ओवर डाला, विकेट नहीं मिला, एक रन पे आउट हो गई, बट ये ऐसी प्लेयर है जिस दिन चलेंगी फिर कैप्टन कैप्टन से आपको एक वन साइड मैच करवाएंगी सोफी डिवाइन। मेघना ने बहुत अच्छी बैटिंग करी, पहले मैच में तिरपन मारे, लास्ट सीजन बड़ा बेकार किया था, छह मैच में सिर्फ इक्यासी मारे थे। और मैंने आपको पहले ही मैच में लिख के दिया था पावर हिटर बैट्समैन है बट कंसिस्टेंट नहीं है, इसलिए ये नहीं है कि इस मैच में तिरपन मारे तो अगले में तिरपन अच्छा स्कोर करेगी, कंसिस्टेंट नहीं है बट पावर हिटर है, जिस मैच में चलेंगी अच्छा स्कोर करेंगी। बाकी यहाँ पे है Ellyse Perry, one of the finest, मेरे ख्याल से एलिस पेरी से बढ़िया आज तक वुमेन में कोई क्रिकेटर आई नहीं है और बेस्ट ऑलराउंडर एवर है। आठ मैच में ढाई सौ स्कोर ऊपर किया, चार विकेट लिए, लास्ट मैच में आठ में थोड़ा जल्दी आउट हो गई पर दो ओवर में जीरो विकेट मिले। कैप्टन और कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन है डिवाइन और पेरी आपके लिए। ऋचा घोष तो कर ही अच्छा रही है, लास्ट पाँच छः महीने से तो और बढ़िया कर रही है। अभी रिसेंट ऑस्ट्रेलिया अगेंस्ट बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, चाहे टी ट्वेंटी हो चाहे वनडे हो। और लास्ट एक, एक साल बहुत अच्छा रहा है और लास्ट सीजन थोड़ा एवरेज रहा था, आठ मैच में वन थर्टी एट, पर पहले मैच में यहाँ बासठ मारे, विकेट कीपर तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट भी देंगे, इंपॉर्टेंट है। वेयरहम पे नजरें बनाए रखना, जिस तरीके से पिच पे स्पिनर्स को हेल्प मिल रही है, यहाँ पे गेम चेंजर बनेगी। लास्ट में जो तीन ओवर में एक विकेट लिया, बैटिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूट कर लेते, पहले मैच में भले ही जीरो पे आउट हो गया पर बैटिंग से अच्छा फिनिश कर दिया। कई बार मैंने देखा है कि पंद्रह पंद्रह बॉल में चालीस चालीस रन करते हुए, तो उनके पास अच्छी खासी बैटिंग हिटिंग एबिलिटी है। सोफी मोलिन्यू एक मतलब आपने शायद लास्ट मैच में देखा होगा, बट मैं बताता हूँ आपको पास थोड़ा कि एक टाइम पे ऑस्ट्रेलिया के लिए रेगुलर खेला करती है, आई थिंक कुछ इंजरी के कारण शायद नहीं खेल पा रही थी और अभी डोमेस्टिक खेल के आ रही है और सीधा प्लेइंग इलेवन में आई है यहाँ पे। लास्ट मैच में मैच विनिंग बॉलिंग करी, लास्ट ओवर में ग्यारह रन चाहिए तो वहाँ पे डिफेंड कर लिया और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर लेती है और ऑस्ट्रेलिया के डोमेस्टिक में तो कई बार ओपन भी करती हैं, तो बहुत अच्छी प्लेयर है यहाँ पे सोफी मोलिन्यू, टीम में लेके जाना है। और अब लास्ट मैच अगर डिफेंड कर दिया ग्यारह रन तो टीम डेथ ओवर से बॉलिंग देगी और डेथ ओवर में अगर टीम बॉलिंग देगी तो फिर विकेट मिलने के चांस भी उतने हाई हो जाएंगे मोलिन्यू के।
बाकी श्रेयंका पाटिल लास्ट मैच में भले ही विकेट ना मिली हो बट एक चांस क्रिएट किया था, माइग्रा का आउट किया था, वो सिमरन बहादुर ने कैच छोड़ दी थी, बट बहुत अच्छी बॉलर है। लास्ट सीजन भी अच्छा रहा था, सात मैच बासठ रन, छः छः विकेट, अभी इंटरनेशनल में खेली है लास्ट कुछ मैचेस से, वहाँ भी अच्छा परफॉर्मेंस करा, तो गेम चेंजर है। इस मैच में आ, लोग शायद इग्नोर करेंगे क्योंकि लास्ट मैच अच्छा नहीं किया तो भूल जाएंगे लोग, तो बट आपके लिए स्मॉल लीग में अगर रिस्क ले सकते हो तो जरूर ट्राई करना और grand league mini grand league में जरूर ट्राई करना है। डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है। Shobhana Asha right hand batsman leg spin, पहले मैच में मैंने आपको बोल दिया था गेम चेंजर बॉलर है, क्योंकि ये जो डोमेस्टिक की one of the finest spinner bowler है, इस डोमेस्टिक को बहुत दबा के विकेट निकालती है। लास्ट सीजन भी अच्छा रहा था, पांच मैच पांच विकेट शोभना आशा के, और इस पिच पे लेग स्पिनर या रिस्ट स्पिनर्स को अच्छी हेल्प मिल रही है। चार ओवर में पांच विकेट लिया, लास्ट मैच में इंपॉर्टेंट बनेंगी। सिमरन दिल बहादुर लेफ्ट हैंड बैट्समैन ने फास्ट बॉलर, टीम ने बॉलिंग दे दी। मुझे लगता है कि टीम को अगर पिच में लग रहा है कि टर्न ज़्यादा है तो एक और स्पिनर के साथ आ सकती है, वो है एकता बिष्ट, ध्यान रख के चलना। तो यहाँ पे एक चेंज आएगा और एकता बिष्ट ऐसी कोई प्लेयर नहीं छोटी मोटी, ये इंटरनेशनल खेल चुके हैं काफ़ी लंबे टाइम तक इंडिया के लिए, और मैंने आपको दिखाया भी है कि यहाँ पे तीन मैच में चार विकेट है इस ग्राउंड पे एकता बिष्ट के। बाकी यहाँ पे है Renuka Thakur, power play bowler बोला है, लास्ट मैच हमने ड्रॉप भी किया था और वो सही साबित हुआ, तीन ओवर डाले विकेट नहीं मिला, और पावर प्ले की बहुत अच्छी बॉलर है, बट पावर प्ले में अगर विकेट नहीं मिलती ठाकुर को तो फिर वेस्ट है, क्योंकि डेथ ओवर से स्पेशलिस्ट नहीं है। डेथ ओवर्स में टीम बॉलिंग करवाएगी भी नहीं, क्योंकि पाटिल है, मॉलीन्यू है और पैरी वगैरह है, तो शायद टीम बॉलिंग नहीं। डेथ ओवर्स में आपको यहाँ पे पंद्रह से बीस ओवर के बीच में पाटिल, मॉलीन्यू और पैरी बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बेंच में यहाँ पे है नदीन दी क्लर्क, जो कि अफ्रीका की फाइनेस्ट ऑलराउंडर है, लास्ट एक साल सुपर हिट रहा है, इसलिए आईपीएल में मौका मिला है। राइट हैंड बैट्समैन है, फास्ट बॉलर है। डी कसट लास्ट सीजन बेकार किया, छह मैच में सिर्फ ग्यारह, कनिका आहूजा अवेलेबल नहीं है। बाकी यहाँ पे अगर होती है तो डेफिनेटली यहाँ पे अभी इंटरनेशनल भी खेली थी अभी ऑस्ट्रेलिया अगेंस्ट, अच्छी प्लेयर है, left arm left hand batsman, off spin bowling करती हैं। केट क्रॉस फास्ट बॉलर इंग्लैंड की प्लेयर है और ये भी पावर प्ले में अच्छी स्विंग बॉलिंग करवाती है, प्लस डेथ ओवर्स में भी कर लेती है, बट मुझे लगता है टीम जीत के आई तो कोई चेंज करेगी नहीं। सुबह सतीश की परफॉर्मेंस ये डोमेस्टिक की है। पोखारकर फास्ट बॉलर है और Indrani Roy right hand batsman है, चार मैच अड़सठ रन डोमेस्टिक। इंपॉर्टेंट बॉलर तो यहाँ पे डेफिनेटली मैं आपको रिकमेंड करूंगा डिवाइन और Mandhana, Perry, Ghosh, Wareham, Molineux, game changer बनेगी श्रेयंका पाटिल। और आशा जिस तरीके से पिच पे हेल्प मिल रही है तो कंसीडर करना है। रेणुका अगर आपको लगता है कि पावर प्ले में विकेट लेगी तो कंसीडर करते हो, शायद मैं फिर से ड्रॉप करके जाऊँ। गुजरात पहला मैच हारी एक सौ छब्बीस पे नौ। पॉसिबल Playing 11 जो रहेगी वो यहाँ पे Beth Mooney left hand batsman wicket keeper team की कैप्टन है, चौबीस रन बनाए, मोस्ट कंसिस्टेंट बैट्समैन है यहाँ पे इनकी टीम की और बहुत ही बढ़िया प्लेयर है। और मैं बोलूँगा कि इंटरनेशनल हो या चाहे कोई भी फॉर्मेट हो, हर फॉर्मेट में ऐसी प्लेयर है, अगर ये पिच पे आई है तो अपनी विकेट इजीली नहीं देती है, तो अपनी टीम की अपनी विकेट की वैल्यू करती है। वेदा कृष्णमूर्ति शायद आपने कल पहली बार देखा हो, बट आपको बताता हूँ इंडिया की टीम की सबसे बेस्ट फील्डर हुआ करती थी एक दो साल पहले।
और जब से इंडिया की टीम नहीं खेल रही है और अच्छा फिनिश भी करती है, हिटिंग अच्छी करती है, 2017 का वर्ल्ड कप भी खेली थी, तो बहुत बढ़िया प्लेयर है। वेदा कृष्णमूर्ति एटलीस्ट ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। हरलीन देओल के पास अच्छी क्लास है, टेक्निक है, एक शॉट ही मारा कल लास्ट में छक्का मारा, बट अनफॉर्चुनेटली एलबीडब्ल्यू होगी, बट बहुत ही अच्छी फास्ट लेग स्पिन बॉलिंग भी कर लेती है बैटिंग का, पर पार्ट टाइमर है, रेगुलर नहीं। अगर पिच पे अगर टीम को दिखा कि स्पिन हो रही है बॉल तो यहाँ पे कुछ ओवर शायद आपको हरलीन देओल भी करते हुए नजर आए। पहले मैच में आठ रन मारे और उतनी ही बढ़िया फील्डर ने, कभी यूट्यूब पे जाके चेक करना, इंग्लैंड के अगेंस्ट एक कैच पकड़ी थी बाउंड्री में, बहुत ही आइकॉनिक कैच थी यहाँ पे हरलीन देओल की। आठ मैच में दो सौ दो रन बनाए लास्ट सीजन में। लास्ट सीजन बहुत अच्छा रहा था, एक विकेट भी निकाला था, पांच ओवर बॉलिंग की थी, तो गेम चेंजर ऑप्शन है ऐसे श्रेयंका पाटिल है यहाँ पे हरलीन देओल। लिचफील्ड का भी रिसेंट इंडिया अगेंस्ट टी ट्वेंटी हुआ है, चाहे वनडे में बहुत अच्छी फॉर्म में थी, बट अभी यहाँ पे सात रन बनाए, पहले मैच में कुछ खास कर नहीं पाए, बट अच्छी प्लेयर है और रन बनाती रहती है जब तक पिच में रहती है। और सबसे बढ़िया फील्डर है मेरे ख्याल से अभी रिसेंट अगर वर्ल्ड में अगर वुमेन में बोलोगे सबसे बढ़िया फील्डर लिचफील्ड। अभी रिसेंट आपने देखा होगा जो टी ट्वेंटी सीरीज आई थी उसमें बहुत बढ़िया फील्डिंग की थी, दो तीन बड़े ऐसे कैचेस पकड़े थे जो आप शायद मैन से भी एक्सपेक्ट नहीं कर पाते कई बार। बाकी हेमलता ने लास्ट सीजन अच्छी बैटिंग की थी, आठ मैच में डेढ़ सौ रन बनाए थे और ये डोमेस्टिक का पार्ट टाइम स्पिन बॉलिंग भी करती है, ऑफ स्पिन बॉलर, तो थोड़ा मिडिल ऑर्डर में बैटिंग नीचे है तो ग्रैंड लीग की इसकी टीम का ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे गार्डनर को कैप्टन करना है क्योंकि चार ओवर कंफर्म करेगी, प्लस मिडिल ऑर्डर बैटिंग करेगी। ऑस्ट्रेलिया की सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है और 2023 वर्ल्ड कप की प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी थी, तो ध्यान रखना गार्डनर कोई छोटी मोटी प्लेयर नहीं है, कैप्टन जरूर करना। आठ मैच दो सौ चार रन और दस विकेट लिए थे last season. Kathryn Bryce, sorry यहाँ पे तीन ओवर एक विकेट भी लिया था लास्ट मैच में। आ, ये है स्कॉटलैंड के प्लेयर, आप देख पा रहे हो, एक चीज़ नोट कर पा रहे हैं आप बोल रहे हैं कि इनकी टीम में यहाँ पे आ, पांच फॉरेन प्लेयर्स खेल रहे हैं, एक दूसरी लिचफील्ड, तीसरी गार्डनर, चौथी है पांचवी, क्योंकि लास्ट ईयर टारा नॉरिस करके थी वो आई थिंक यूएसए की प्लेयर है, वो खेली थी। शायद एक होता है कि इनमें कि आप अगर एसोसिएट नेशन ऐसे कुछ होता है कि वहाँ से अगर किसी को ले रहे हो, शायद एक रूल होता है कि इसमें अगर आप किसी एक प्लेयर को ले रहे हो तो आप एक्स्ट्रा फॉरेन प्लेयर खिला सकते हो, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ब्राइस टीम में खेल रही है। पच्चीस रन बनाए, तीन ओवर एक विकेट लिया, बट सबसे खास बात है स्कॉटलैंड की सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है कैथरीन ब्राइस, और लास्ट मैच में प्रूव भी किया, बैटिंग से कंट्रीब्यूट किया प्लस बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूट किया। Sneha Rana game changer option, लोगों का ध्यान नहीं है, बट इंडिया के लिए काफी टाइम तक रेगुलर खेली और बहुत अच्छी राइट हैंड बैट्समैन है, स्पिन बॉलिंग भी करते हैं। लास्ट सीजन देखोगे तो कुछ खास रहा नहीं और विकेट भी सिर्फ छह निकाले, बट ग्रैंड लीग के लिए ऐसी प्लेयर ही काम आती हैं। तनुजा कंवर ने इंप्रेस किया, अट्ठाईस रन तो बनाए बनाए, चार ओवर में दो विकेट, यंग टैलेंटेड बॉलर, और लास्ट सीजन भी बॉलिंग आठ मैच में पांच विकेट लिए थे। ली ताऊ न्यूजीलैंड की सबसे बेस्ट फास्ट बॉलर है और काफ़ी लंबे टाइम से खेल रही है और डेफिनेटली अपनी टीम में लेके जाना है, और इनकी टीम अगर पहले बैटिंग करती है उस केस में जरूर बॉलिंग करती है सॉरी, तो जरूर कंसीडर करना है यहाँ पे ली ताहू को। और लास्ट मैच हमने लिया भी था, तीन ओवर में एक विकेट लिया। बैटिंग करने मुझे समझ नहीं आया टीम ने बहुत नीचे क्यों भेजा, क्योंकि बहुत अच्छी फिनिशिंग और हिटिंग करती है यहाँ पे ताहू।
मेघना सिंह भी मैं बोलूँगा रेणुका की तरह पावर प्ले की बॉलर है, अगर पावर प्ले में विकेट ना मिले तो यहाँ पे उतनी इफेक्टिव नहीं है, तो मैं कंसीडर नहीं करा। डेथ ओवर से पंद्रह से बीस बीस ओवर के बीच में गार्डनर और ताहू बॉलिंग करेंगे, बाकी आप टीम देखते हैं किसको कंसीडर करती है। डेथ ओवर से बेंच में सॉरी यहाँ पे है T Pujita right hand batsman है, Tarannum Pathan right hand batsman off spin bowler, grand league pick है और डोमेस्टिक का बहुत ब्रिलियंट रिकॉर्ड है। बाकी Priya Mishra right hand batsman है, Shiyali Satghare right hand batsman fast bowler grand league pick, Mannat Kashyap left arm orthodox spin bowler और S Shakeel fast bowler under 19 player है, पाँच में से छः विकेट लिए हैं। और लॉरा वुल्फार्ट को अगर टीम को खिलाना है तो किसी एक को बाहर बिठाना पड़ेगा, या तो लिचफील्ड को बुलाओ बिठाओ। तो यहाँ पे लॉरा और लास्ट सीजन चार मैच एक सौ तिरालीस रन बनाए थे और अफ्रीका की सबसे बेस्ट बैट्समैन है। और ये भी अगर मेरे को लगता है कि शायद अगर बेथ मुनी का दो ओपन करे तो बेटर है, क्योंकि ये दो ऐसी प्लेयर्स है जो अपनी विकेट जल्दी नहीं देती, ना तो बेथ मुनी ना तो लॉरा वुल्फार्ट। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो यहाँ पे मुनी बनने वाली है जो हरलीन देओल गेम चेंजर है, लिचफील्ड को कंसिडर कर सकते हो, गार्डनर है, ब्राइस मिनी ग्रैंड लीग में एटलीस्ट जरूर ट्राई करना, ताहू इंपॉर्टेंट है ध्यान रख के चलना, और कन्वर ने लास्ट मैच अच्छी बॉलिंग करी तो कंसीडर कर सकते हो। फिलहाल आपको ये स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की चार टीम दूंगा, आप सेम टीम को किसी भी ऐप पे लगा सकते हो, कोई क्रेडिट का इशू नहीं है और आप सेम टीम किसी भी ऐप पे जा सकते हो। बट मेरी जो इन्वेस्टमेंट है सेम Vision11 ऐप पर रहेगी। मुझे चार साल हो गए इस ऐप में खेलते हुए, अच्छी खासी अर्निंग करिए, विनिंग करिए, आप भी इस ऐप में खेलकर अच्छी खासी अर्निंग्स और विनिंग कर सकते हो हमारी तरह। इस ऐप का लिंक का जो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए सेम एज ऑलवेज रहेगा doctor D O C T O R. Refer code doctor डालोगे तो फ्री का बोनस मिल जाएगा, तो हमारे fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी ऐप में। तो रेफर कोड का यूज जरूर कर लें साइन अप करते हुए, जैसे आपको बताया है। अभी मैं आपको, आपको पहले seven ten plus one combination according team देता हूँ, फिर सेवन प्लस फोर। देखो टेन प्लस वन आप ड्रीम ऐप में भी लगा सकते हो और यहाँ पे भी लगा सकते हो, तो इसमें वही सेम ड्रीम ऐप वाले रूल है, एक टीम के मैक्सिमम दस प्लेयर ले सकते हो आप। मैंने मुनी को लिया, घोष को लिया है, मंदना को लिया, लिचफील्ड को लिया है, मेघना और दियोल को यहाँ ड्रॉप करके जा रहा हूँ, उनको mini grand league grand league में ट्राई करना है, या फिर सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन वो भी आपको टीम दूंगा मैं। इनमें आपको सिक्सटी सेवेंटी परसेंट इन्वेस्टमेंट रखनी है टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन में। बाकी पैरी को लिया, डिवाइन को लिया, गार्डनर को लिया, मॉलिन्यू को लिया। अब यहाँ पे अगर आपको ब्राइस को लेना, ब्राइस को कंसीडर कर सकते हो, बट मुझे लगता है पिच पे स्पिन के लिए थोड़ा हेल्प है, तो यहाँ पे स्पिनर्स को थोड़ा प्रेफर करेंगे। राणा ग्रैंड लीग। इसके अलावा मैं बोलूँगा कि यहाँ पे आप रिकमेंड करूँगा आपको मैं, यहाँ पे मैं वेयर है, मैं ली ताहू है, देन यहाँ पे शोभना आशा है। श्रेयंका पाटिल लेने का बहुत मन है, बट किसको ड्रॉप करे वही दिक्कत है। फिर आप यहाँ पे आप चाहो तो लिचफील्ड को ड्रॉप कर सकते हो, ये चेंज आप कर सकते हो। और इसके अलावा अगर बात की जाए तो रेणुका ठाकुर पावर प्ले में विकेट लेंगी तो लेंगे, इसके बाद डेथ ओवर्स में बॉलिंग नहीं मिलेगी और स्टार्टिंग के ओवर से न्यू बॉल से ही बॉलिंग करेंगी। इसके अलावा अगर बात की जाए तो यहाँ पे कन्वर को कंसिडर करते हो, लास्ट मैच में बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कॉन्ट्रीब्यूशन अच्छा रहा है। कैप्टन जो मेरी रहेगी यहाँ पे मेरी है गार्डनर, वाइस कैप्टन मेरे बहुत सारे ऑप्शन है, या तो आप डिवाइन को करो या तो पैरी को करो, या तो आप कर सकते हो बैट्समैन में थोड़ा भरोसा है तो मुनी को कर सकते हो। मंदना को चेस सेकंड इनिंग में ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस ज़्यादा करती हैं।
अब देखो सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन में एक टीम के मैक्सिमम सात प्लेयर ले सकते हो, दूसरी टीम के मिनिमम चार लेने होते हैं, तीन बैट्समैन मिनिमम, तीन बॉलर मिनिमम और तीन और चार ऑलराउंडर मैक्सिमम ले सकते हो, जो कि ओल्ड रूल के अकॉर्डिंग इसमें मेरी थर्टी से फोर्टी परसेंट इन्वेस्टमेंट रहेगी। मैंने मुनी को लिया है, घोष को लिया, तीन बैट्समैन मुझे लेने ही लेने हैं, तो दो तो ये लूंगा, तीसरी मेघना या दियोल में से किसी को कंसीडर करूंगा, ध्यान रख के चलना। मेरा मन बहुत है दियोल के साथ जो, क्योंकि Deol part time spin bowling भी कर सकते हैं, तो मैं शायद यहाँ पे दियोल को प्रेफर कर सकता हूँ। इसके अलावा अगर देखे जाए तो यहाँ पे है लॉरा वुल्फार्ट, अगर टीम मौका देती है देखते हैं कहाँ ओपनिंग करने आएगी और बहुत अच्छी बैट्समैन है। बाकी मैंने इन चार ऑलराउंडर्स को लिया है, सॉरी मैं तीन ही, मतलब मेरे को अगर अगर चार ऑलराउंडर मैक्सिमम ले सकता हूँ, बट मुझे क्या है कि आ, तीन ही ले पा रहा हूँ, क्योंकि मुझे या तो फिर ऋचा घोष को ड्रॉप करना पड़ेगा अगर मुझे मॉलिन्यू को लेना है या फिर ब्राइस को लेना है। तो आप ये कर सकते हो सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन आपको एक ऑलराउंडर मिस करना पड़ेगा, तीन बॉलर मिनिमम लेने हैं, तो मैंने वेयरहम को लिया है, ताऊ को लिया और आशा को लिया है। कैप्टन जो मेरी है वो मेरी यहाँ पे गार्डनर, वाइस कैप्टन मेरी पैरी है, ध्यान रख के चलना। ये मेरी सेम ड्रीम ऐप की टीम है, टेन प्लस वन कॉम्बिनेशन वाली टीम रहने वाली है, बिल्कुल सेम टीम। ये मेरी ड्रीम ऐप की टीम बन जाएगी ग्रैंड लीग की वन, ये ग्रैंड लीग की टीम टू हो जाएगी आपके लिए, ये ग्रैंड लीग की टीम थ्री। बाकी जो फाइनल टीम होगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल ध्यान से ज्वाइन कर लिया, लिंक वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर मिलते हैं फाइनल टीम टेलीग्राम पे, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करके जाना और गिव में पार्टिसिपेट जरूर करना। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।